व्यक्ति ऋषिकेश में हरे कृष्णा महामंत्र का जप करते थे। तो लगभग पंद्रह साल तक जप किए। पंद्रह साल के बाद उनको ऐसा कुछ नहीं लगा कि मेरे अंदर परिवर्तन हुआ है, कुछ नहीं लगा। तो उनको बहुत ग्लानि फील हुआ कि अरे इतना दिन जप किया और सोचते हैं, सब लोग कहते हैं कि मंत्र जप करने से सिद्धि होता है, शक्ति मिलता है, लेकिन कुछ हुआ नहीं। तो उन्होंने उसी समय वो मंत्र जपमाला छोड़ दिए और त्याग के और आ रहे थे। तो रास्ते में एक वट वृक्ष पर एक व्यक्ति वो काट रहे थे वृक्ष को, वो हंगा बिंगा जो क्या कहते हैं, शाखाओं को काट रहे थे। तो काटते समय उसका जो आ, क्या कहते हैं कुल्हाड़ी, तो वो नीचे गिर गया। जब नीचे गिर गया तो ऊपर से उस व्यक्ति से मांगा कि हमारा कुल्हाड़ी ऊपर दो। तो बोले कि अरे आप उतने ऊपर हो, मैं नीचे से कैसे दे सकता हूं? तो बोले कि अरे आप दो तो सही। तो बोले कि आप ऐसे करो, मैं ऊपर से ले लूंगा। तो ऐसे उठाए, ऊपर से हाथ इतना लंबा करके और ऐसे खींच लिए वो व्यक्ति ऊपर से। तो बोले अरे आपके अंदर मैं तो इसी सिद्धि के लिए इतना मैं तपस्या कर रहा था, कुछ हुआ नहीं, आप क्या करते हैं ऐसा कि आपके पास सिद्धि है, आप इतना हाथ ना, अपना हाथ लंबा कर लिए। तो बोले कि हम एक बहुत विशेष मंत्र जपते हैं, आप जपना चाहते तो आपको भी सिद्धि मिल जाएगा। तो उन्होंने सोचा अरे मैं इसी सिद्धि के लिए तो मंत्र जप कर रहा था, हमको दीजिए, अभी कुछ भी करना हो मैं करने के लिए तैयार हूं। तो देखिए वो प्रख्याति और सिद्धि के पीछे लग गए उसी समय और उनके पीछे गए। वो बोले कि वो जो सिद्धि प्राप्ति व्यक्ति था उनको पता था कि ये वैदिक मंत्र का जप किया है, इनके अंदर बहुत शक्ति है, तो इसको पहले नष्ट करना पड़ेगा। तो उन्होंने चप्पल में, चप्पल को धो के, पैर को धो के, गंदा गंदा जो पानी होता है उसको पिलाए। बोले कि इसको पियो और तब धीरे धीरे तुम्हारा ये शुद्धिकरण होगा, क्योंकि तुम बहुत पापी हो। तो उनको ऐसे ऐसे मतलब वो गंदा गंदा पानी सब और सड़ा हुआ पानी सब जो पा, और मुंह में कुला, और उसके मुंह में कुला कर देते थे। तो ऐसा करने से उसका जितना भी वो शक्ति था महामंत्र जपने का, वो सब कुछ नष्ट हो गया। तो उन्होंने सोचा पहले इसको नष्ट करके तब इसको ये सिद्धि वाला मंत्र दें, क्योंकि तामसिक जो मंत्र है, तामसिक मंत्र आपको स्वीकारने के लिए सात्विक आपको त्यागना पड़ेगा, सतोगुणी त्यागना पड़ेगा। तो उसी समय एक मंत्र दिए और बोले कि आप इसको मंत्र जप करो और जाके श्मशान घाट में और जप करो, आप जिसको बुलाओगे पिशाच को, भूत को, वो आके और आपका काम करेगा, आपका सिद्धि हो जाएगा, आप कुछ भी कर सकते हो। तो उनको लगा अरे ये तो सबसे अच्छा है, तो वो सब जूठा करके और उसको नष्ट कर दिया पहले का सतोगुण जो भगवान नाम जप करते थे।
लेकिन भगवान नाम जप करने से उनके अंदर इतने तेज था, इतनी शक्ति था कि उनको ही नहीं पता था। कितना भी कर लो लेकिन भगवान नाम तो आपको छोड़ेंगे नहीं। जब किया हुआ, ये तो वैदिक आधुनिक मंत्र अपने से बनाया हुआ तो मंत्र है नहीं कि कोई नष्ट कर सकता है या उसका निष्फल हो जाए उसका फल। उन्होंने गया और जो मरघटिया वो क्या कहते हैं, श्मशान घाट में, और वहां पे वो पिशाच को बुलाने लगे उस मंत्र का जाप करके, कोई तामसिक मंत्र था तो जाप करके बुलाने लगे। वो पिशाच आए, सबके आगे आते थे लेकिन उसके पीछे आए और बोले कि आप क्या करना चाहते हैं, आप हमको बस में आप क्या करवाना चाहते हैं हमसे। तो बोले कि आ, मैं आप आगे आओ, हमसे बात करो, मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या करना है। तो उनको लगा उस पिशाच को कि मैं इनके आगे टिक ही नहीं सकता, क्योंकि इनके अंदर इतना शक्ति है वो नाम जप से कि मैं इनके आगे टिक ही नहीं सकता। तो उनको पता नहीं था कि मैं जप करने से, मेरे जप करने से इतना मेरे अंदर शक्ति है। तो पिशाच बोले मैं आपके आगे नहीं आ सकता, आप क्या बोलो, मैं मैं पीछे से सुन रहा हूं, आपका आदेश पालन करूंगा। तो पिशाच उनको बताया कि आप बहुत बड़ा मूर्ख हो, आप ज, जो मंत्र जप कर रहे थे वो भगवान के परम पवित्र है, हम लोग वो ऐसा नहीं ले सकते। आप भाग्यवान हो मनुष्य योनि में होके और इतना मूर्खतापूर्ण ऐसे सिद्धियों के पीछे भागते हो आप अपने इंद्रिय तृप्ति के लिए। आपके अंदर जो इतना दिन जप किया है ये बहुत बड़ा शक्ति है आपके अंदर, लेकिन आपकी इच्छा है मेरे मेरे को बस में करने की तो कोई बात नहीं। तो उस समय उस पंडित को लगा कि बाप रे, मैं कितना बड़ा भूल किया हूं, कितना बड़ा गलती किया हूं उस मंत्र को छोड़ के आके। तो उसी समय पूरा त्याग दिए, बोले कि मैं इतना गलती कर रहा हूं भगवान के प्रति अपराध, तो जितना वो वो गंदा गंदा पानी खा के मुंह का कुल्ला वो खा के वो नष्ट किया था, वो धीरे धीरे वो, वो जप करने से फिर जाके बराबर में आए वो। तो हमको, हम जो मंत्र जप कर रहे हैं गुरु द्वारा, ये बहुत दुर्लभ है प्रभु जी, बहुत दुर्लभ। हम लोगों को लगता है ऐसे, मतलब ऐसे महामंत्र है, हरे कृष्णा हरे क्या है, हरे कृष्ण, कोई ऐसा विशेष मंत्र हो जाए जो हमको सिद्धि प्राप्त करा दे, जो हमको पार लगा दे। अरे इस दुनिया में दिख रहा है भौतिक दृष्टि, दृष्टि स्वभाव जनता ही बपुष्य दोषई। ये दृष्टि के स्वभाव से किसी को देखने से ऐसा लगता है कि मतलब ऐसा है और इसका शरीर ऐसा है, मतलब इतना मंत्र जप कर रहे हैं लेकिन इसका शरीर में कोई परिवर्तन नहीं है, रोगी है, अपांग है, ऐसा दिखने में लगता है। दृष्टि के स्वभाव से किसी किसी को जज नहीं करना चाहिए। और अपने को ये मंत्र जो जप कर रहे हैं वैदिक मंत्र, और भगवान स्वयं चैतन्य महाप्रभु ने इनका आदेश दिया, तो ये कितना बड़ा शक्तिशाली होगा ये आप सोच सकते हैं। तो किसी के पीछे मत भागिए, सबसे बेहतर यही हरे कृष्णा महामंत्र है और किसी का जप करने की जरूरत नहीं है। सब दूसरा मंत्र छोड़ के आते हैं ये जप करने, आप ये छोड़ के दूसरा जप करेंगे।